श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, पूज्य गुरु जी पंडित प्रदीप जी मिश्रा की कथा को श्रवण करने के बाद बुरी नज़र अगर आपके घर पर किसी की लगी हुई है जिससे दुख परेशानियां दूर नहीं हो रही है, लगातार परेशानियों का दौर बना रहता है, समस्याएं उत्पन्न होती रहती हैं, वह धन संबंधित हो या फिर घर में वाद विवाद वाली स्थितियां छोटी छोटी बातों पर पैदा होती है, तो बुरी नज़र अगर आपके घर पर किसी की लग चुकी है तो पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा का यह उपाय विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक पहले हम अच्छे से समझेंगे, उसके बाद आप यह उपाय करिएगा। पांच काली मिर्च वाला यह उपाय विधिवत रूप से आपको पहले समझना है और पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ अगर आप यह उपाय करेंगे तो आपके घर में जो समस्याओं का दौर बना रहता है, बुरी नज़र अगर आपके घर पर किसी की लग चुकी है तो वह पूर्णतः रूप से समाप्त होगी। बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको मिलेगी। तो यह छोटा सा उपाय आइए जानते हैं विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक। इस उपाय को करने के लिए आपको आवश्यकता होगी पांच बिना खंडित आपको काली मिर्च ले लेनी है। पांच बिना खंडित काली मिर्च ले लीजिएगा, एक घी का दीपक ले लीजिएगा, वहीं साथ में एक शुद्ध लोटा जल। यह तीनों सामग्री लेकर किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में आपको चले जाना है। शिव मंदिर में जाने के बाद किस प्रकार से आपको इस उपाय को करना है अच्छे से समझिएगा, क्योंकि अगर आप पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ जिस प्रकार से बताया जा रहा है यह उपाय कुछ इसी प्रकार से करेंगे तो आपकी वास्तव में जो भी समस्याएं हैं वह दूर होंगी। देखिए, जो पांच काली मिर्च के दाने आप अपने साथ लेकर आए हैं उसे शिवलिंग के ऊपर आपको अर्पित कर देना है। शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर दीजिएगा। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जप करते हुए। उसके बाद आप जो शुद्ध लोटा जल लेकर आए हैं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए शिव जी को बिल्कुल पतली धार से आपको जल अर्पित कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना होगा कि जल अर्पित करने के बाद जो काली मिर्च के दाने आपने शिवलिंग के ऊपर अर्पित किए थे उसे उठा लीजिएगा और उसे उठाकर जो अपने साथ आप दीपक लेकर आए हैं उसके अंदर आपको डालना है इन पांचों काली मिर्च के दानों को। कुछ इस प्रकार से आपको काली मिर्च के दानों को इस दीपक के अंदर जो आप अपने साथ लेकर आए हैं उसके अंदर डाल देना है और उसके बाद आपको यह दीपक प्रज्वलित कर देना है। आपके घर पर किसी की अगर नज़र लगी होगी तो वह जलकर राख हो जाएगी। साथ ही में बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको प्राप्त होगी। यह छोटा सा उपाय आप कभी भी कर सकते हैं। अगर समय की बात करें तो विशेष समय का अगर यह उपाय किया जाता है तो विशेष फल की प्राप्ति होती है। पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने भी इस बात को महत्वता दी है। पाँच बजे सुबह प्रातःकाल उठकर आप यह उपाय करेंगे तो आपकी जो भी समस्याएं हैं वह दूर होगी। पाँच बजे से आठ बजे तक आप यह उपाय कर सकते हैं। अगर आप इस उपाय से जुड़ी हुई और कुछ विशेष जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। पंडित प्रदीप जी मिश्रा के ऐसे ही उपाय आगे भी जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।